हेलो, मेरा नाम नितिन लेंडे है और मैं महाराष्ट्र के अमरावती ज़िले में एक गांव है दाढ़ी, वहाँ से बिलोंग करता हूँ। मेरी जो प्राथमिक शिक्षा हुई है वहीं से हुई, मेरे ही गांव से, मराठी में। उसके बाद मैंने एलेवन ट्वेल्थ साइंस से किया था। उसके बाद मुझे लगा कि मुझे आर्ट लेना चाहिए क्योंकि मुझे यूपीएससी एंड ऑल that करना था। तो फिर मैंने ग्रेजुएशन में आर्ट्स लिया। आर्ट्स में अगर मैं देखूँ तो मेरे सब्जेक्ट्स थे हिस्ट्री, ज्योग्राफी और मराठी लिटरेचर। उसके बाद मुझे लगा कि इसके आगे फर्दर करना चाहिए क्योंकि उसके बाद 2020 में मेरा ग्रेजुएशन कंप्लीट हुआ और उसके बाद कोविड आ गया। तो कोविड में अनसर्टेनिटी बहुत बढ़ गई थी दो साल के लिए, अगर 2020 और 2021 देखें तो। उसके बाद मुझे लगा कि कुछ प्लान बी भी देखना चाहिए विथ यूपीएससी। तो फिर मैंने सोचा कि चलो जेएनयू चलते हैं, जेएनयू के एंट्रेंस दे के देखते हैं। तो फिर मैंने जेएनयू के एंट्रेंस दी और मेरा डेवलपमेंट Labour Studies में हो गया। तो तीन दिन बचे थे, तो तीसरे दिन बस टॉपिक डिसाइड करने में ही गए कि कौन सा लेना है, कौन सा लेना है। तो पहले सोचा कि वुमेंस पे ले लेते हैं, दूसरा सोचा कि चाइल्ड लेबर पे ले लेते हैं, उसके बाद सोचा कि कोई पॉलिसी देख लेते हैं, जैसे अभी इलेक्ट्रिसिटी पॉलिसी आई थी 2022 में, तो उस पर देख लेते हैं। तो फिर कुछ मज़ा नहीं आ रहा था उसमें, कि ऐसा लग रहा था कि सारे कॉमन टॉपिक्स है, कुछ नया करना है, कुछ इनोवेटिव करना है ताकि कुछ डिफरेंट लगे उसमें। तो फिर मैंने सोचा कि जो कोई नहीं लेता वो लेते हैं अपन। तो फिर मेरा जैसे स्पेस में और साइंस में इंटरेस्ट भी था, तो फिर मैंने स्पेस पॉलिसी पे लिया, जो 2020 की पॉलिसी थी गवर्नमेंट की कि प्राइवेटाइजेशन का, प्राइवेटाइजेशन करना है स्पेस सेक्टर का। तो फिर मैंने वो सोचा कि चलो इस पे लिखते हैं, क्योंकि स्पेस पे या साइंस के पॉलिसीज़ पे ज़्यादा कोई लिखता नहीं है। जैसे कि साइंस जो इंजीनियरिंग बैकग्राउंड से आते हैं या डॉक्टर या बीएससी वीएससी करके आते, वो भी सोशल पॉलिसी पे ही लिखते। तो मुझे लगा कि हम इस पे लिखेंगे तो थोड़ा एज मिलेगा, तो इसीलिए मैंने साइंस पॉलिसी पे लिखा, जो इन स्पेस एंड एनएसआईएल की जो इस्टेब्लिशमेंट एंड ऑल that. Basically basically जो मेरी पॉलिसी थी उसमें ऐसा था कि जो प्राइवेटाइजेशन कर रही है अभी गवर्नमेंट स्पेस सेक्टर का, इसरो की फैसिलिटीज़ देकर, तो उसमें कैसे फ़ायदा हो सकता है, कैसे नुकसान हो सकता है, क्या लैकुनाज है, क्या हमें इम्प्रूवमेंट करना चाहिए, ये पूरा थोरोली लिखा मैंने। पहले पूरा सर्च किया गवर्नमेंट की वेबसाइट से, इसरो की वेबसाइट से, उसके बाद पीआरएस का कुछ मटेरियल था, कुछ जो आईएएस की वेबसाइट्स होती है वहाँ से ट्राई किया। तो उसके बाद ये सब कुछ करने के बाद तो मैंने कुछ छः सात पेज का लिख लिया सब कुछ। लेकिन पीआरएस इंडिया जो LAMP Fellowship ऑर्गेनाइज़ करती है, उन्होंने बोला था कि बस पाँच सौ वर्ड और पाँच सौ वर्ड्स मतलब एक पेज रफली। तो फिर उन छः सात पेज को एक पेज में कन्वर्ट करना इट्स डिफ़िकल्ट टास्क। तो लेकिन उसमें मेरा एक आध दिन चला गया कि उसको कैसे रिड्यूस करें। तो उसके बाद अगर हम फर्स्ट स्टेज देखें तो फर्स्ट स्टेज में एक पॉलिसी एनालिसिस होता है जो मैंने स्पेस सेक्टर पे लिखा था, और दूसरा होता है एसओपी।
स्टेटमेंट ऑफ पर्पस, आपको लैम्प क्यों करना है, आपका पास्ट एक्सपीरियंस क्या है और आप कैसे बेनिफिशियल हो आप लैम्प के लिए और आपके मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के लिए, क्योंकि आपको एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट असाइन होता है जिसको आपको असाइन करना होता है, तो उसको आप कैसे बेनिफिट कर पाओगे। तो बेसिकली मेरा रूरल बैकग्राउंड और एग्रीकल्चर फील्ड रिलेटेड बैकग्राउंड है। तो फिर मैंने मेरे गांव में दो तीन प्रोजेक्ट किए थे, तो फिर मैंने उसी से लिंक करके मेरा एसओपी लिखा था कि कैसे मेरा ग्राउंड नॉलेज, जो एग्रीकल्चर स्कीम्स इम्प्लीमेंट होती है ग्राउंड में और एक्चुअल रियलिटी में क्या टारगेट्स गवर्नमेंट अचीव करना चाहती है, उसमें कैसे डिस्पैरिटी क्रिएट हो जाती है। तो इसी को लिंक करके मैंने मेरा एसओपी लिखा था कि कैसे इनको कम मिनिमाइज़ करके हम पॉलिसी एनालिसिस को अच्छा कर सकते हैं और पॉलिसी एक बेटर पॉलिसी बना सकते हैं। तो इसी के बाद मैंने बोला था, जैसे कि मैं जेएनयू में हूँ तो मुझे ग्राउंड की रियलिटी पता है, कैसे पॉलिसी इंप्लीमेंट होती है, क्या लैकुनाज होते हैं, ऑल that. उसके बाद मैं यूपीएससी करा था तो उसमें भी पता चल, उस वो प्रिपरेशन के साथ ही मुझे पता चल गया था कि कैसे कैसे क्या लैकुनाज होते हैं, कहाँ पे इम्प्रूवमेंट करना चाहिए। उसके बाद मैं जेएनयू में हूँ तो उसमें मुझे रिसर्च एकेडमी, रिसर्च राइटिंग, रिसर्च करना, एकेडमिक राइटिंग, तो इसका भी बहुत फ़ायदा हुआ कि कहाँ से सर्च करना होता है, क्या सोर्सेस होते हैं। तो इसके लिए इसीलिए मैं अगर किसी एमपी को असाइन करूँगा तो मेरी ग्राउंड की रियलिटी जो मुझे पता है और मेरा रिसर्च बैकग्राउंड एंड थोरोली जो मेरा नॉलेज है यूपीएससी के साथ जो बढ़ा है, तो इन तीनों का कॉम्बिनेशन मेरे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को बेनिफिशियली होगा। तो यही लिखा था मैंने एसओपी। तो फर्स्ट स्टेज हुआ और मुझे बिल्कुल यकीन नहीं था कि मेरा हो जाएगा, क्योंकि मुझे पता था कि मैंने बहुत घटिया लिखा है, सच बताऊँ तो। तो फिर लेकिन दस पंद्रह दिन के बाद रिज़ल्ट आया और मेरा हो गया। तो मुझे लगा अरे चलो कुछ ना कुछ तो अच्छा लिखते हो तुम, मतलब मैं अंडर कॉन्फिडेंस था कि मुझे लग रहा था कि बहुत अच्छा लिखना होगा और जो मेरे जैसे रूरल बैकग्राउंड से आया हुआ लड़का वो नहीं कर पाएगा, तो मुझे लगा कि मेरा नहीं होगा, लेकिन हो गया। उसके बाद उन्होंने एक उनका सेकंड स्टेज था जिसमें आपको दो घंटे में एक पॉलिसी एनालिसिस करनी थी। तो उस दिन it's like a written exam, open book test होता है जिसमें आप कोई भी रिसोर्सेज यूज़ कर सकते हैं। तो दो घंटे में आपको दो क्वेश्चन दिए थे उन्होंने। एक तो था हेल्थ पे कि आप हेल्थ कैसे इंश्योर कर सकते हैं ऑल द सिटीजन्स के लिए, और दूसरा था इलेक्ट्रिसिटी पे कि कैसे अभी इलेक्ट्रिसिटी बिल आया है जो 2022 में, अभी शायद एक्ट भी बन गया होगा, तो जो बिल आया था उसी पे रिलेटेड था कि हम कैसे इंश्योर कर सकते हैं ट्वेंटी फोर बाई सेवन इलेक्ट्रिसिटी देना सबको। तो यही था। तो फिर मुझे लगा कि सब सब लोग हेल्थ भी लिखेंगे, तो मैं थोड़ा अलग लिखूँ, तो मैंने इलेक्ट्रिसिटी ट्राई किया क्योंकि हेल्थ पे बहुत सारा मटेरियल अवेलेबल है और हेल्थ पे लिखना मतलब बहुत सारा मटेरियल पे बहुत कम लिखना है, क्योंकि दो घंटे में आपको पूरा का पूरा दो पेज का आंसर लिख, पॉलिसी एनालिसिस करना है, उसके बेनिफिट्स, उसके लैकुनाज एंड ऑल दैट लिखना है, उसके बाद उसको रेफरेंसेस करना है, साइटेशन करना है। तो ये थोड़ा हेक्टिक होगा। तो मुझे लगा कि सब कुछ वही लिखेंगे, कुछ आपको इनोवेटिव करना पड़ेगा हेल्थ पॉलिसी में बाकी से अलग दिखने के लिए। तो इसीलिए मैंने सोचा कि इलेक्ट्रिसिटी लेते हैं, इलेक्ट्रिसिटी पे कम लोग लिखेंगे और मटेरियल थोड़ा कंसाइज होगा तो मिल जाएगा। लेकिन मटेरियल इतना कंसाइज था कि मुझे कुछ मिल ही नहीं रहा था। पहले आधे घंटे में तो बस मैं सोचने लग गया था क्या लिखना है, क्या सर्च करना है, बस मैं सर्च करे जा रहा था, मिल कुछ नहीं रहा था। तो फिर मैं काम हुआ और सोचा कि ऐसे से नहीं होगा, ऐसे से दो घंटे भी तुम सर्च करोगे तो होगा नहीं। तो फिर मैं पूरा स्ट्रक्चर बनाया कि पहले डेफिनेशन लिखना है, उसके बाद जो प्रीवियस एक्ट थे उसका क्या था, उसके बाद अभी जो नया बिल आया है उसका क्या अचीवमेंट है और उसका क्या पॉलिसीज़ है बिफोर से, उसके क्या लैकुनाज है जो हम को सॉल्व करके हम इंश्योर कर सकते हैं कि ऑल सिटीजन्स को इलेक्ट्रिसिटी मिले ना ऑल दैट। तो ये पूरा स्ट्रक्चर बनाया और उसके साथ ही मैंने सर्च करना शुरू किया कि इलेक्ट्रिसिटी क्या होती है, उसके बाद वो डिफाइन किया, उसके बाद उसके बाद 2003 का जो इलेक्ट्रिसिटी एक्ट था पिछला वाला उसको सर्च किया, उसके क्या सेक्शंस थे एंड ऑल दैट, उसमें क्या मेंशन था, तो वो सर्च किया, वो लिखा। उसके बाद अभी जो पॉलिसी आई है उसमें क्या अच्छा ही अच्छी बातें हैं और उसमें क्या कम है कि जिसको हम इम्प्रूवमेंट करके हम सिटीजन्स को इलेक्ट्रिसिटी twenty four by seven ensure कर सकते हैं। उसके बाद गवर्नमेंट की स्कीम्स लिखी जो प्रीवियसली चल रही है, जैसे उदय हुआ, डिस्कॉम के लिए आ, हुआ, उसके बाद उज्ज्वला हुआ, उसके बाद सोलर स्कीम हुआ, रिन्यूएबल एनर्जी हुआ, तो ये सब कुछ लिखा। और उसके बाद क्या मेरे इनपुट्स है कि कैसे इम्प्रूवमेंट करें और ऑन ऑल दैट, तो वो लिख के कंक्लूजन किया विथ पॉजिटिव नोट। उसके बाद उसको साइटेशन करना होता है और उसके बाद उसको रेफरेंसिंग देनी होती है कि आपने कहाँ से क्या लिया है। और उसमें बेसिकली एक इंपॉर्टेंट बात होती है कि आप इसके आपका प्लेगरिज्म चेक होता है, तो इसलिए आप उठा के छाप नहीं सकते कि इस नोट से कॉपी किया और पेस्ट कर दिया, तो ऐसा नहीं होता है। आपको प्लेगरिज्म चेक कर, करते हैं, इसलिए आपको खुद के वर्ड्स में लिखना होता है। और उसके बाद अगर आप कुछ कहीं से उठा रहे, कोई कोट है, कोई डाटा है, तो उसको आपको साइटेड करना पड़ेगा। ऐसे आपके खुद से मन से आप डाटा, या कभी-कभी होता है कि बच्चे खुद के ही मन से डाटा और ये प्रोड्यूस कर लेते हैं, तो इसीलिए उसको डाटा का डाटा को साइटेशन करना होता है या रेफरेंस देना होता है कि यहाँ से मैंने लिया है, ताकि आपकी जो आर्टिकल लिखा है आपने या जब पॉलिसी एनालिसिस किए उसकी ऑथेंटिसिटी बढ़ सके कि क्रेडिबल सोर्स से लिया हुआ है। तो अगर हम रेफरेंसिंग देखें तो रेफरेंसिंग में एक इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है कि हम किसी न्यूज़पेपर या किसी कोचिंग का आर्टिकल रेफ़र नहीं कर सकते। हमें गवर्नमेंट की ऑथेंटिक सोर्सेज या कोई वेबसाइट्स होती है जैसे P R S India, O R F, तो इससे आप साइट कर सकते हैं। जैसे मेरा इलेक्ट्रिसिटी था तो मैंने जो 2003 का जो बिल था जो गवर्नमेंट की वेबसाइट पे अवेलेबल था तो उसको साइट किया। उसके बाद पावर मिनिस्ट्री को साइट किया, जो एनुअल रिपोर्ट निकाली थी पावर मिनिस्ट्री ने, उसमें से मैंने दो तीन डाटा निकाले थे तो उससे मैंने साइट किया। उसके बाद जो रिन्यूएबल एनर्जी की वेबसाइट है उससे मैंने साइट किया। उसके बाद नीति आयोग की दो चार रिपोर्ट्स थी जो उन्होंने इलेक्ट्रिसिटी बिल पब्लिश की थी, तो उस पर मैं उससे मैंने दो तीन आर्टिकल्स आर्टिकल्स और सेक्शन निकाले थे, तो उस पर से मैंने साइट किया। उसके बाद पीआरएस इंडिया ने जो पॉलिसी एनालिसिस की थी इलेक्ट्रिसिटी बिल की ही, तो उसको साइट किया। उसके बाद साइट करने के बाद आपको सबमिट करना होता है, इन वो स्पेसिफिक फॉर्मेट देते हैं उसी फॉर्मेट में करना होता है। तो ये होने के बाद शायद मुझे लगा कि सबमिट कर दिया एंड ऑल दैट, मुझे लगा फिर से लगा कि मेरा नहीं होगा, तो लेकिन इस बार टाइम उन्होंने एक महीना लिया शायद कुछ, तो उसके बाद हो गया। उसके बाद अगर हम देखें तो उन्होंने एक फॉर्म भरवाया था, उसमें उन्होंने डिटेल्स मांगी थी। उसके बाद इंटरव्यू था, आप दोनों मोड्स में चूज़ कर सकते हैं, ऑफलाइन ऑनलाइन। मैं दिल्ली में रहता था तो मैंने ऑफलाइन चूज़ किया। तो मेरा तीन मार्च को इंटरव्यू था। तीन मार्च से पहले मेरे जो एंड सेम होती है मास्टर्स की, तो उसके पेपर चल रहे थे, तो मैंने कुछ ज़्यादा प्रिपेयर नहीं किया और मैं ज़्यादा सीरियस भी नहीं था, क्योंकि मुझे लग रहा था कि मेरा नहीं होगा, क्योंकि उसमें मुझे लैंग्वेज का पता नहीं था कि ओनली इन इंग्लिश और हिंदी होता है। तो फिर और मेरी हिंदी थोड़ी कमज़ोर थी, वीक थी, क्योंकि इसके पहले मैं कभी बात नहीं किया था। तो मुझे लगा था अगर इंग्लिश में ही देना है तो फिर इंग्लिश मेरी कमज़ोर थी, तो मुझे लगा कि नहीं होगा। तो फिर मैं सोचा कि ठीक है, देखते हैं पेपर ख़त्म होने के बाद। तो फिर मेरे पेपर चल ही रहे थे, तो उसमें मैं जितना प्रिपेयर हो सका मैंने किया। उसके बाद मॉक वॉक का देखा मैंने कि कहीं मॉक दे दूँ, लेकिन वो भी मेरी इच्छा देख मिला नहीं कहीं। तो फिर मेरे दो दो तीन फ्रेंड्स ही थे, तो उन्हीं को बोला कि चलो तुम ही मॉक ले लो। तो फिर उन्हीं को बिठा के मैंने मॉक दिया उन्हीं के सामने। उन्होंने बढ़िया से क्वेश्चन पूछे, समझाया कहाँ गलती कर रहे हो, कहाँ तुम हैपहैज़र्डली बोल रहे हो, कहाँ डाटा को कोट करना होता है, और कहाँ मेरी बेसिक प्रॉब्लम था कि नॉलेज थोड़ा था लेकिन उसको कैसे एक्सप्रेस करें इसका प्रॉब्लम था, क्योंकि मेरी ना हिंदी नेटिव लैंग्वेज है ना इंग्लिश, तो दोनों में प्रॉब्लम हो रहा था। लेकिन मैं हिंदी बोल लेता हूँ लेकिन इंग्लिश में प्रॉब्लम हो रहा था। तो फिर मेन प्रॉब्लम था कि इंग्लिश को कैसे सुधारें। तो उसके पहले मैंने थोड़ा प्रिपेयर कर लिया कि कैसे आंसर देने, क्योंकि आपको आपने जो एसओपी लिखा है, आपने जो पॉलिसी एनालिसिस की है, उसके बाद आपने जो क्वेश्चन लिखा है इलेक्ट्रिसिटी वाला, तो बेसिकली आपके 50 या 60 परसेंट आपका जो इंटरव्यू होगा उसी पे बेस्ड होगा। उसके बाद अदर जो करंट इशू चल रहे हैं, है उस पर होगा। तो फिर मैंने जो मेरा S O P and all that था तो उसको इंग्लिश में प्रिपेयर कर लिया था। तो जो आंसर्स मेरे एस ओ पी से एंड पॉलिसी एनालिसिस थे वो तो हो जाते थे, लेकिन अदर देन दिस मुझे प्रॉब्लम्स होती थी इंग्लिश में कम्युनिकेट करने के लिए। तो पहले में बहुत मैं मतलब हिंदी, मराठी, इंग्लिश सब कुछ मिक्स करके बोल रहा था।
उसके बाद मैंने इम्प्रूवमेंट किया, दो तीन दिन अच्छे से प्रिपेयर किया, पूरा करंट में क्या इशू चल रहे हैं, क्या है, जैसे कि महाराष्ट्र की पॉलिटिक्स चल रही थी एंड ऑल दैट, तो मैंने वो प्रिपेयर किया। उसके बाद सेकंड मॉक उन्हीं को दिया, उन्हीं फ्रेंड्स को कैजुअल दिया, कोई सीरियस नहीं थी, कुछ नहीं थी, लेकिन उन्होंने अच्छे से क्वेश्चन पूछे। सेकंड इंटरव्यू में थोड़ा बहुत बहुत ज़्यादा बोल सकते हैं कि इम्प्रूवमेंट हुआ, थोड़ा इंग्लिश भी लैंग्वेज सुधर गया और थोड़े जो क्वेश्चंस के जो टोन थी वो भी बढ़िया हो गई। तो उसके बाद मेरा तीन तारीख को इंटरव्यू था, तो लेकिन हाँ, जिस प्रकार से मैंने बोला था कि मैं सीरियस नहीं था क्योंकि मेरे को लग रहा था कि मेरा नहीं होगा, तो मैंने कुछ इसके अलावा प्रिपरेशन नहीं की और मैंने जो टाई होता है, कोट होता है, फॉर्मल शूज़ होते हैं, ऐसा कुछ नहीं लिया। मुझे लगा कि होगा ही नहीं तो क्यों खर्चा करें तीन चार हज़ार का। तो फिर मुझे लगा कि जो है वो कर लेते। मेरे पास फॉर्मल शर्ट और पैंट नहीं था, तो फिर मैंने मेरे दोस्त से लिया और मेरे पास फॉर्मल शूज़ भी नहीं था, तो मैंने स्पोर्ट्स शूज़ पहन के चला गया। तो वहाँ जाके मुझे पता चला सारे के सारे टाई बूट कोट में सब सीरियस बंदे, सब इंग्लिश में बात कर रहे हैं। मुझे लगा मैं क्यों ही आया, मतलब लग रहा था कि कहाँ फंस गया मैं, मेरा तो होगा ही नहीं, क्यों आया मैं इधर एंड ऑल दैट. लेकिन उनसे बात की तो फिर वो बोल रहे थे कोई एक बंदा था जो फॉरेन से ऑक्सफोर्ड से बैचलर्स करके आया था, मास्टर्स करके आया था। उसके बाद एक बंदा था तो आईआईटी से था। तो मुझे लगा अरे यार गलत फील्ड में चला गया। तो फिर सबके सब सीरियस बंदे थे और मैं मेरा इंटरव्यू था कुछ तो भी तीन साढ़े तीन बजे और उन्होंने मुझे दो बजे बुला लिया था। तो फिर मैं पूरा एक डेढ़ घंटे वही सोचता रहा कि अरे यार मैं क्यों आया एंड ऑल दैट, मेरा नहीं होगा एंड ऑल दैट. एक डेढ़ घंटा यही में चला गया। उसके बाद मेरा साढ़े तीन बजे इंटरव्यू शुरू हुआ। मेरे पैनल में तीन मैडम्स थी, तो उन्होंने बढ़िया से कंफर्टेबल फील करवाया मुझे एंड ऑल दैट. उसके बाद उन्होंने क्वेश्चन पूछना स्टार्ट किया। पहले तो बेसिकली इंट्रोडक्शन दो आपका। uh, उसके बाद उन्होंने क्वेश्चन पूछा कि आपको लैम्प क्यों ज्वाइन करना है। तो मेरा इसमें एक आंसर ऐसा था कि मुझे एंड से ज़्यादा प्रोसेस में मज़ा आता है, तो इसीलिए पॉलिसी को एंड में देखने से अच्छा है कि पॉलिसी को पहले से देखो, उसमें जो इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं वो करो, उसको कैसे सुधार सकते हैं और कैसे एंड रिजल्ट अच्छा ला सकते हैं। तो इसीलिए मुझे लगता है कि लैम्प एक मुझे अपॉर्चुनिटी देता है कि मैं उस प्रोसेस में पार्टिसिपेट करूँ और पॉलिसी को मतलब जो एंड है उसको अच्छा बनाए। तो इसीलिए मुझे जो प्रोसेस होता है उसमें इंटरेस्ट है, इसीलिए मैं लैम्प के लिए अप्लाई किया हूँ। उसके बाद उन्होंने मेरा स्पेस पॉलिसी भी पूछा कि स्पेस पॉलिसी भी क्यों लिखे हो, क्या इसके बेनिफिट्स एंड अचीवमेंट्स है। उसके बाद उन्होंने जो महाराष्ट्र की पॉलिटिक्स चल रही थी शिंदे एंड उद्धव ठाकरे वाला, तो उस पर पूछा कि उस पर शिंदे गट को कैसे दे दिया, मतलब वो चिन्ह और पार्टी वाला सिंबल। तो तो मैंने बोला था कि अभी तो मैटर सब जुडिस है तो इस पर बात करना उचित नहीं होगा। लेकिन फिर भी उन्होंने पूछा कि किस बेसिस पे दिया है उनको, तो फिर मैंने बोला कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया में इसके पहले भी ऐसे जो एमएलए और एमपीएस की साइज़ होती है उस बेसिस पे देते हैं, तो फिर इनको भी उसी बेसिस पे दिया कि जिसके पास ज़्यादा एमएलए और एमपीज़ है उसको असाइन करना होता है। तो ये हुआ। उसके बाद उन्होंने इलेक्ट्रिसिटी बिल पे पूछा, क्योंकि मैंने इलेक्ट्रिसिटी बिल पे पूछा था। उसके बाद उन्होंने, जब मैं विदर्भ रीजन से बिलोंग करता हूँ जो महाराष्ट्र का फार्मर्स सुसाइड के लिए इनफेमस रीजन है, तो उन्होंने पूछा कि फार्मर सुसाइड क्यों करते हैं, क्या प्रॉब्लम्स है एग्रीकल्चर में ऑल that में। तो मैं इसका आंसर बता रहा था, तभी उन्होंने बाउंस क्वेश्चन आ गया मुझे, इट्स लाइक अ बाउंस, कि अभी ओनियन के प्राइस क्यों बढ़ रहे हैं। मुझे नहीं पता कि ओनियन के प्राइस क्यों बढ़ रहे थे, लेकिन जो बाकी क्रॉप्स के लिए होता है कि क्यों प्राइस बढ़ जाते हैं ना ऑल दैट, उसमें एक इकोनॉमिक्स में एक फेनोमेनन होता है, कोबवेब फेनोमेना, तो मैंने उसका साइटेशन दिया कि इस फेनोमेनन को अब रिलेट कर सकते हैं। उसके बाद एमएसपी पे जो होता है कि एमएसपी पे ख़रीदती नहीं है गवर्नमेंट वीट एंड पैडी के अलावा, एक ये रीज़न बताया। उसके बाद डिमांड एंड सप्लाई कैसे काम करता है और कैसे कार्टलाइजेशन होता है, तो यही दो चार रीज़न दिए मैंने। इसके बाद एक मुझे और बाउंसर आया कि स्पेस बजट कैसे निकालते हैं, तो फिर ये तो मैंने सोचा नहीं था, क्योंकि मेरी जो जो पॉलिसी एनालिसिस की थी तो उसमें पहली लाइन ही थी कि जो स्पेस सेक्टर है ग्लोबल का वो 360 बिलियन है। तो उन्होंने वही लाइन पढ़ी और वही पूछा कि ये 360 बिलियन कहाँ से लाया। तो फिर मुझे लगा कि जैसे जीडीपी कैलकुलेट करते हैं वैसे स्पेस सेक्टर का कैलकुलेट करते हैं, जैसे कि क्या एक्सपेंडिचर है, अगर हम मार्स पे कोई सैटेलाइट भेज रहे हैं तो उस पर क्या कॉस्टिंग है, क्या बेनिफिट्स, क्या एक्सपेंडिचर है, क्या प्रॉफिट हुआ है, आ, क्या गवर्नमेंट ने दिया है, तो ये सब कुछ बताया। ऐसे क्वेश्चन पूछे उन्होंने। फिर आ, उसके बाद मेरा कुछ बीस मिनट इंटरव्यू चला था, तो उसके बाद इंटरव्यू हुआ और मैं सीधा आ, चला आया नीचे, और मुझे लग रहा था कि मैंने बहुत घटिया दिया है। उसमें भी एक प्रॉब्लम ऐसी हो गई थी कि मैं पूरा प्रिपेयर करके गया था इंग्लिश में, क्योंकि इंग्लिश में आंसर्स देने हैं, क्योंकि मुझे पता नहीं था कि लैंग्वेज क्या है। लेकिन उन्होंने जब मैं गया तो उन्होंने पूछा विच लैंग्वेज, हिंदी और इंग्लिश, और सडनली मेरे मुंह से हिंदी निकल गया। तो इसमें प्रॉब्लम ऐसी हो गई थी, मैं प्रिपेयर तो आंसर करके गया इंग्लिश में, तो फिर इंटरव्यू में ऐसा हो रहा था कि मैं आधी इंग्लिश आधी हिंदी, आधी इंग्लिश आधी हिंदी हो रही थी। तो फिर लेकिन उन्होंने कुछ बोला नहीं, कोप अप बढ़िया से कोऑपरेट किया ना ऑल दैट.
तो यहाँ तक इंटरव्यू हुआ और इंटरव्यू के बाद मुझे लग रहा था कि मैंने बहुत घटिया दिया है, यही टैगलाइन थी कि ये आंसर अच्छा कर सकता था, ये यहाँ पे इम्प्रूवमेंट कर सकता है ऑल that. वो मेरा मेरा आधा एक घंटा वही चल रहा था। तभी मैंने सोचा कि शांति के लिए राजघाट चलते, तो वहीं से पास था जो मेरा इंटरव्यू का प्लेस था, वहीं से पास था एक दो किलोमीटर। तो मैं वहाँ गया राजघाट पे, मस्त वहाँ बैठा थोड़ा देर, थोड़ा रिलैक्स हुआ। उसके बाद सोचा कि जो हुआ अच्छा हुआ, अब छोड़ दो, कोई बात नहीं है डिस्कस करने की। तो फिर तीन मार्च को मेरा इंटरव्यू ख़त्म हुआ और उसके बाद कुछ मार्च एंडिंग या अप्रैल में रिज़ल्ट आ गया और उसमें मेरा सिलेक्शन हो गया था। तो मैं इतना खुश, क्या बताऊँ। तो फिर मैंने घर पे बताया, लेकिन घर पे समझ भी नहीं आ रहा लैम्प क्या है, मतलब legislative parliament assistant all that. तो फिर मैंने बोला कि ठीक है, मतलब इट्स लाइक ए जॉब जो मुझे लग गया है। तो घर वाले भी खुश हुए, उसके बाद सबको बताया। अगर हम देखें इस जर्नी में तो आपको कॉन्फिडेंस दिखाना पड़ेगा आपको। अगर आप रूरल बैकग्राउंड से, आपका बैकग्राउंड आपके मराठी मतलब आपके रीजनल लैंग्वेज में है, आपको हिंदी या इंग्लिश नहीं आती है, आपको एकेडमिक राइटिंग लिखना नहीं आता है, तो आपको कॉन्फिडेंस रखना पड़ेगा कि कर लेंगे। क्योंकि मुझे लग रहा था कि मुझे नहीं आता है, मुझे नहीं आता है, लेकिन मुझे लग रहा जो मेरा अंडर कॉन्फिडेंस था वो अंडर कॉन्फिडेंस ही था। क्योंकि बाकी लोग, आप कैसे जज कर रहे हो आपको, आप पहले दूसरों को देख लीजिए, उसके बाद खुद को जज करिए। मैंने किसी दूसरे को देखा नहीं कैसे पॉलिसी एनालिसिस होता है एंड ऑल दैट, क्योंकि मुझे गाइडेंस मिला नहीं इतना ज़्यादा कि कैसे होता है, कैसे लिखना होता है, क्योंकि इसके अलावा इसके पहले मेरा कोई ये नहीं था। तो फिर मैंने खुद से सब कुछ किया था, तो मुझे लग रहा था कि ये अच्छा नहीं है, मैं इम्प्रूवमेंट कर सकता था, कर सकता था आंसर लिखने के बाद। तो फिर यही थे कि आप खुद पे कॉन्फिडेंस रखिए, हो जाएगा। और बेसिकली ऐसा होता है कि आप कोई भी पॉलिसी लिख रहे हो या तो उस पर आपको पॉजिटिव नेगेटिव्स आपके आपके व्यूज़ क्या है उस पर, वो आप अच्छे से लिखेंगे तो आपका हो जाएगा। अगर आपको कोई हेल्प चाहिए तो मैं आपको मेरा इंस्टा आईडी और लिंक्डइन का अकाउंट दे दूंगा, आप वहाँ पे आके मैसेज कर सकते हैं मुझे। इसके अलावा अगर हम देखें तो अगर हम लैम्प के लिए सोच रहे हैं तो इसमें आपको किन चीज़ों के बातों का ध्यान रखना होगा। आपको तीन चार चीज़ें हैं। एक तो आपको थोड़ी सी अच्छी इंग्लिश होनी चाहिए जो ग्रामेटिकल अच्छे से हो, आप खुद से लिख लिख सकते हो। दूसरी बात होता है कि आपको रिसर्च करना आना चाहिए, किस सोर्स को कहाँ से ढूंढना होता है। जैसे कि अगर हम देखें तो अगर हम पॉलिसी एनालिसिस कर रहे हैं तो ऑथेंटिक वेबसाइट, जैसे गवर्नमेंट की वेबसाइट्स हो गई, लोकसभा की वेबसाइट हो गई, वहाँ पे वो क्वेश्चंस डालते हैं, उसके बाद बिल का एनालिसिस डालते हैं, पार्लियामेंट्री कमिटीज़ की होगी, उसमें उन्होंने क्या कमेंट किया, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट्स, सुप्रीम कोर्ट का क्या है। तो इन ऑथेंटिक सोर्स को आप कोट करिए, ना कि कोई रीजनल वेबसाइट और कोई न्यूज़पेपर। तो मुझे लगता है कि अगर आप इन ऑथेंटिक वेबसाइट को कोट करके आपको आ, आप आपका आंसर लिखेंगे तो आपका पॉलिसी एनालिसिस बढ़िया होगा। उसके बाद आप कॉन्फिडेंस रहिए, सबसे बड़ी बात जो मेरे में नहीं थी कि मैं अंडर कॉन्फिडेंस था एंड ऑल दैट, लेकिन आप कॉन्फिडेंस रखिए खुद पे, आपका भी हो जाएगा। ईजी है, बस आपको जो आपका पॉलिसी एनालिसिस एंड एसओपी अच्छे से प्रिपेयर करना है। उसके बाद मैं आखिर में dkt को थैंक यू करना चाहूँगा कि उन्होंने मुझे प्लेटफॉर्म प्रोवाइड किया ताकि मैं मेरा एक्सपीरियंस और, और मेरी स्ट्रैटेजी शेयर कर, कर सकूँ। Thank you.